आपको बताते हैं कि आखिर प्रसपा से पहले समाजवादी पार्टी में Shivpal की अहमियत क्या रही, क्यों माना जा रहा है कि Shivpal मैनपुरी से मैदान में उतरकर मुलायम चाल चल सकते हैं और अगर वाकई ऐसा होता है तो पूरी सियासी तस्वीर क्या बनेगी, किसे फायदा होगा और किसको नुकसान।
मैनपुरी के जसवंत नगर विधानसभा सीट से Shivpal सपा विधायक है। जानने वाले जानते हैं Shivpal को एक समय में सपा में मुलायम के बाद नंबर दो की कुर्सी मिली हुई थी। चेहरा मुलायम थे तो संगठन की पूरी जिम्मेदारी Shivpal के ही कंधों पर थी। अखिलेश के पार्टी में एक्टिव होने के बाद से Shivpal को पार्टी से अलग कर दिया गया। साल दो हज़ार सत्रह में Shivpal ने प्रसपा बना ली, पर गाहे बगाहे Shivpal खुद को असली समाजवादी और मुलायमवादी बताने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ते।
यादव मतदाताओं में Shivpal की अहमियत इसी बात से समझी जा सकती है कि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में फिरोजाबाद सीट से उन्होंने चुनाव लड़ा और सिर्फ चौरासी हजार वोट ही हासिल कर पाए। लेकिन इस चौरासी हजार वोटों ने उनके भतीजे और राष्ट्रीय महासचिव डॉक्टर रामगोपाल यादव के बेटे अक्षय यादव को चुनाव में हरा दिया। इस सीट पर भाजपा को जीत मिली।
जाहिर है इस तरह के हालात एक बार फिर चौबीस में बनते हैं तो भाजपा का कदम भी देखने लायक रहेगा।
पार्टी में जो झगड़ा चल रहा था उसमें फिर एक बानगी मुझे आग सुलगती दिखाई दे रही। वैसे जनता की अदालत में जनता निर्णय करती है कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कौन लड़ेगा और कौन पराजित होगा। लेकिन ये परिवार की लड़ाई फिर सतह पर आ गई और मुझे लगता है कि जनता इस बार कुछ फाइनल निर्णय लेगी, इस तरह के परिवारवाद को खारिज करेगी।
समाजवादी पार्टी खुले तौर पर कुछ भी कहे, लेकिन चौबीस में ऐसे हालात बनते हैं तो चुनौती बड़ी होगी।
अगर Shivpal जी मैनपुरी से चुनाव लड़ना चाहते हैं अपने नए बनाए जो उनकी संस्था है उससे, तो मैं नहीं समझता उससे समाजवादी पार्टी को कोई भी फ़र्क पड़ने वाला है, क्योंकि जब वो विधायकी का चुनाव अपनी पार्टी, अपने जो बनाई हुई उनकी पार्टी थी उससे नहीं लड़ पाए, उन्होंने नहीं लड़ा, उन्होंने सपा के जो है सिंबल पे चुनाव लड़ा, तो आप समझ सकते हैं कि जब आप विधायकी नहीं लड़ पाए तो आप सांसदी उस पर लड़ के कितना हासिल करेंगे, ये तो प्रत्येक व्यक्ति समझ सकता है।
Shivpal की मौजूदा हलचल भी इशारा करती है वो कुछ बड़ा करने की फिराक में है, इसलिए बार बार सही समय आने का राग अलापते हैं। कंस वाले तंज से यादवों की एकजुटता का संदेश जन्माष्टमी पर देते हैं। शायद ये टीस Shivpal के दिल में है। बाईस में गठबंधन के बावजूद उन्हें चुनाव लड़ने के लिए एक ही सीट मिल सकी, जबकि इन्हीं Shivpal ने दो हज़ार उन्नीस में अड़तालीस सीटों पर उम्मीदवार उतारे थे।
मैनपुरी निश्चित तौर पे mulayam singh की सीट है और mulayam singh के का गढ़ है वो, काफ़ी मजबूत स्थिति है, वहाँ से अखिलेश विधानसभा सदस्य हैं। तो मुझे लगता है कि Shivpal का रास्ता बहुत आसान नहीं होने वाला मैनपुरी में। अगर समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी होगा और परिवार का ही कोई सदस्य वहाँ से चुनाव लड़ेगा समाजवादी पार्टी से, यानी मुलायम के परिवार से कोई लड़ेगा या Shivpal का ही परिवार कहिए, तो Shivpal के लिए बड़ी दिक्कत होने वाली है। मुझे।
बेशक अभी समय काफी बाकी है, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि चाचा भतीजे की ये जंग है बड़ी जबरदस्त। Bureau report, A B P Ganga.
A B P Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।